जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए इंडियन आर्मी और एसएससी जीडी के अंतर्गत आने वाली सभी फोर्सेस की जो रिटन एग्जाम होते हैं उनके लिए जनरल नॉलेज के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में मैंने आपके लिए लिए हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? ऑप्शन हैं आपके सिद्धार्थ, महावीर, गौतम या फिर मूल शंकर। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी मूल शंकर। स्वामी दयानंद सरस्वती के बचपन का जो मूल नाम था उनका नाम था मूल शंकर। क्वेश्चन नंबर दो है, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? ऑप्शंस हैं आत्माराम पांडुरंग, राजा राममोहन राय, दयानंद सरस्वती और लाल बहादुर शास्त्री। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है option C Dayanand Saraswati. Question number three है, वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? आप सभी को पता होना चाहिए कि भारत की जो खोज की थी वो चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डी गामा ने ही की थी। तो वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? क्वेश्चन काफ़ी बार आपके एग्जाम में रिपीट होता रहता है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन ए पुर्तगाल। वास्को डी गामा पुर्तगाल का रहने वाला था। क्वेश्चन नंबर फोर, हवा महल कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके अमृतसर, आगरा, जयपुर या फिर जोधपुर। तो हवा महल जो है दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए कि राजस्थान में स्थित है। तो राजस्थान का ना तो अमृतसर है ना ही आगरा है। अब जो जयपुर और जोधपुर में से एक जिला ऐसा है जिसमें हवा महल स्थित है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी जयपुर। हवा महल जयपुर में स्थित है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, सिख धर्म का संस्थापक किसे माना जाता है? ऑप्शन है आपके गुरु नानक देव, गुरु गोबिंद सिंह, गुरु अर्जुन देव एंड गुरु अंगद देव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए गुरु नानक देव। गुरु नानक देव के लिए सिख धर्म का संस्थापक माना जाता है। और जो गुरु गोबिंद सिंह थे वो सिख धर्म के आखिरी और दसवें गुरु थे। ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले दोस्तों आपको बता दें कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। और दोस्तों अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram channel SHIVA ONLINE CLASSES से इसको डाउनलोड कर सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री का समाधि स्थल का नाम क्या है? तो जो दिल्ली में जो दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री का समाधि स्थल है उसका क्या नाम है या उसको किस नाम से जाना जाता है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा आपका option A Vijay Ghat. Question number seven है, महाभारत के रचयिता कौन हैं? ऑप्शन है आपके कृपाचार्य, द्रोणाचार्य, उसके बाद में आपके वाल्मीकि या फिर महर्षि वेदव्यास। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी महर्षि वेदव्यास। ठीक है, इन्होंने महाभारत लिखी थी। क्वेश्चन नंबर एट, अर्थशास्त्र नामक पुस्तक के रचयिता कौन है या फिर अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी? तो ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए चाणक्य। ठीक है, अर्थशास्त्र नामक जो पुस्तक लिखी थी वो चाणक्य ने लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number nine, very important question है दोस्तों, सूर्योदय के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? इस क्वेश्चन को आप इस तरह से भी पढ़ सकते हैं कि जो सूर्योदय है वो किस देश में सबसे पहले होता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी जापान। ठीक है, सूर्योदय के नाम से जापान प्रसिद्ध है। और एक क्वेश्चन मैं आपको और बता दूं कि इंडिया में सबसे पहले सूरज किस देश में निकलता है। इस क्वेश्चन का जो है वो आंसर आपके लिए मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि दोस्तों ये जो क्वेश्चन है वो मैं आपके लिए पिछली वीडियो में करा चुका हूँ। तो चलते हैं आज की लास्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर दस है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? ऑप्शन है आपके गोवा, केरल, उत्तराखंड या फिर कर्नाटक। तो आपके लिए यहाँ पर बताना है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर दस का जो सही आंसर होगा दोस्तों वो है आपका ऑप्शन ए गोवा। गोवा जो है वो भारत का सबसे छोटा राज्य है। ठीक है, और अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य अगर पूछा जाए तो कौन सा होगा? ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन है इसको भी मैं दोस्तों पिछली वीडियो में करा चुका हूँ। ठीक है, उसके साथ साथ मैंने आपको एक क्वेश्चन और बताया था कि क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर ना पूछ के जनसंख्या की दृष्टि से पूछा जाए तो भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है वो मैंने आपके लिए ऐसे ही बताया था। तो वो जो क्वेश्चन है दोस्तों कि जनसंख्या की दृष्टि से जो भारत का सबसे बड़ा राज्य है वो है उत्तर प्रदेश। ठीक है, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे सबसे बड़ा राज्य कौन सा है और भारत में सबसे पहले सूर्य कौन से प्रदेश में निकलता है, ये दोनों क्वेश्चन आपके लिए मेरी पिछली वाली वीडियो देखकर उनका कमेंट में जवाब बताना है। ठीक है, तो आज की वीडियो में दोस्तों ये थे दस क्वेश्चन।
तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। और हाँ, आपको एक चीज़ और बताना चाहते हैं कि अगर आपका कोई फ्रेंड है जो कि आर्मी या फिर आईटीबीपी जो भी अर्धसैनिक बल हैं, अगर उनमें से किसी की भी तैयारी कर रहा है तो उसको हमारे चैनल के लिए ज़रूर इनवाइट करें, ठीक है। वो चैनल पर आए, यहाँ पर पढ़े, यहाँ पर तैयारी करे, जिससे उसको सफलता मिल सके। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।